देखिए, SANGHARSH JARI HAI और जारी रहेगा और लड़ाई चल रही है, चलती रहेगी। जस्टिस की लड़ाई है, प्रयत्न जारी हैं, आगे भी रहेंगे, पूरे समय जारी हैं। अभी मैं आपको ये बताने आया हूँ कि क्या-क्या हुआ अभी तक और क्या-क्या अपडेट है, क्या-क्या बोला गया, क्या-क्या एक्शन लिए जा रहे हैं, चाहे वो माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला हो, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से हो, क्या-क्या अभी अपडेट है। हाँ भी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। Are you okay? मैं ओके हूँ, मुझे क्या होगा, इतने सारे बच्चों का प्यार है, कोई दिक्कत नहीं है और हमें पूरा भरोसा है हमारी न्यायपालिका में। इस तरह की आप चीज़ें नहीं सोचें, आर यू ओके और वगैरह, बिल्कुल ओके हैं यार, थोड़ा सा थके हैं। देखिए अब क्या है कि लड़ाई सोशल मीडिया की नहीं है, अब ये जो लड़ाई है ये, आ, ये लड़ाई अब एक लीगल बैटल हो गई है, ये एक फॉर्मल बैटल हो गई है ये लड़ाई। सो, <clears throat> थोड़ा सा माफ़ करिएगा, थकान है। <clears throat> अब ये देखिए जो लड़ाई है ना, ये एक लीगल बैटल हो गई है बच्चों। अब ये सोशल मीडिया की बैटल नहीं रही है, अब इसको सोशल मीडिया पे नहीं लड़ रहे हैं हम लोग, अब ये माननीय सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। एक बार बात कर लेते हैं अब तक क्या-क्या हुआ और क्या-क्या अपडेट चल रही है। मैं आपको सारे मुद्दों को एक बार ब्रीफ कर देता हूँ कि क्या-क्या चल रहा है और क्या-क्या हो रहा है। ठीक है, मैं थोड़ा हो सकता हो थका हूँ फिजिकली, थोड़ा हो सकता हो मेंटली थका हूँ, पर मैं हारा नहीं हूँ। जंग जारी है, SANGHARSH JARI है और SANGHARSH JARI रहेगा, इंसाफ की लड़ाई जारी रहेगी। देखिए हम लोग ने क्या-क्या चीज़ें बोली थी, क्या-क्या डिमांड की थी और उन पे क्या-क्या चल रहा है अभी, इन सब पे बात करते हैं। सबसे पहला मुद्दा जो हम लोग उठा रहे हैं 5 जून से, वो सबसे पहला मुद्दा था कि ये ग्रेस नंबर कैसे दिया एनटीए ने। ग्रेस नंबर का कोई प्रावधान नहीं है, तो एनटीए ने ग्रेस नंबर 5 साल में पहली बार क्यों दिया। हमारा दूसरा सवाल ये भी था कि अगर दिया तो क्यों नहीं बताया। जब पूछा 719, 719, 718 कैसे आए, तब बोला कि हाँ 719 और 718 ग्रेस नंबर से आए, तब भी कुछ नहीं बताया कि और कितने बच्चों को ग्रेस दिया है। जिस जजमेंट का उन्होंने इस्तेमाल किया था कि ये माननीय एपेक्स कोर्ट के फैसले का हमने इस्तेमाल किया है, उस फैसले को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने खुद कह दिया कि उसको यहाँ पे लागू नहीं करेंगे और उस फैसले का कोई भी चीज़ यहाँ पे कॉपी नहीं करेंगे। ये माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जब हम लोग का जिस दिन हियरिंग था, जिस तारीख को हमारा हियरिंग था, पहला हियरिंग था, जिस दिन मैं गया था माननीय सुप्रीम कोर्ट, वहाँ मैंने खुद सुना तो माननीय जजेस ने उस दिन खुद बोला कि ये जो एपेक्स कोर्ट के फैसले का इस्तेमाल एनटीए करने को कह रहा है, इसको हम यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करेंगे। और एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उनसे नहीं कहा कि आप ग्रेस नंबर हटाइए, ये समझने वाली बात है। किसी ने उनसे कहा नहीं ग्रेस नंबर हटाने को, उन्होंने खुद हटा दिया। इसका मतलब उन्हें खुद ये चीज़ एहसास हो गई कि ये अनैतिक है और ये गलत है, ये एकदम क्लियर प्रूफ कर रहा है। तो इस पे क्या हुआ ग्रेस नंबर में, मैं ये नहीं कहूंगा माननीय सुप्रीम कोर्ट ने हटाया, एनटीए ने खुद से इसको हटाया, पर तब हटाया जब मुद्दा माननीय सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया, तब हटाया, खुद से तब हटाया। और उसके 24 घंटे पहले तक वो कह रहे थे कि हमने ग्रेस नंबर जो दिया है आंसरिंग एफिशिएंसी पे दिया है, हमने ग्रेस नंबर जो दिया है एपेक्स कोर्ट के फैसले पे दिया है 2018 के। और जैसे ही मुद्दा माननीय सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा वैसे ही उन्होंने तुरंत बोला कि हाँ, हम मानते हैं कि ये चीज़ गलत है और इसको हम हटा देते हैं, इन बच्चों का हम री एग्जाम कराने का मौका देते हैं, इसमें से जो बच्चे चाहें री एग्जाम दे और जो बच्चे चाहें अपने बिना ग्रेस के ओरिजिनल नंबर को एक्सेप्ट कर लें। अब इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम रह गई है, इसके अंदर अभी भी क्या चीज़ रह गई है, इस फैसले के बाद एक नई प्रॉब्लम क्रिएट हुई है और वो प्रॉब्लम क्या है, राइट टू इक्वालिटी का वायलेशन। क्या कि अभी इन्होंने जो ये पंद्रह बच्चों को ग्रेस दिया, जो ये कह रहे हैं, अभी इस नंबर की विश्वसनीयता पे भी सवाल है कि पंद्रह बच्चों को ग्रेस दिया, ऑफकोर्स अभी तो ये भी सवाल है कि ये यही नंबर है या कुछ दूसरा नंबर है और इसके ऊपर भी अब जांच होनी चाहिए। पर अगर इतने बच्चों को भी ग्रेस दिया, मैं उनको बेनिफिट दे रहा हूं, सारा उनको एडवांटेज दे रहा हूं, अगर इतने बच्चों को भी उन्होंने ग्रेस दिया तो प्रॉब्लम यह है कि ये सिर्फ वो बच्चे हैं जिन्होंने रिट पिटीशन दाखिल की, यानी जो बच्चे माननीय हाई कोर्ट गए और बोले कि सर हमारा पेपर लेट हुआ था, हमें इसके बदले में कुछ सोल्यूशन चाहिए, तब एनटीए ने कहा कि इन बच्चों को हम ग्रेस नंबर देते हैं। मेरा सवाल अभी भी वही है और वो रहेगा और वो लड़ाई चलती रहेगी, वो रुकेगी थोड़ी, वो ऐसा थोड़ी वो लड़ाई रुक गई या हम थक गए हार गए, नहीं, बिल्कुल नहीं। अभी भी जो मामला है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट के पास है। मैं बहुत ज्यादा चीजें कमेंट नहीं कर सकता क्योंकि सब जुडिस मैटर है और सब जुडिस मैटर के ऊपर आप बहुत ज्यादा कमेंट सोशल मीडिया में या डिफरेंट मीडिया में नहीं करना चाहिए। असंवैधानिक बोला जाता है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है कि जो मामला ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के पास है आप उसके ऊपर बहस कर रहे हैं, इसका मतलब आपको न्यायपालिका पे शायद भरोसा नहीं है। तो ऐसा हम नहीं चाहते, ऐसा दिखे कोई भी चीज हमारे अगेंस्ट, हमारे केस के अगेंस्ट जाए, हम बिल्कुल नहीं चाहते हैं। एक बात और मैं साफ कर दूं कि हमारी लड़ाई किसी एक व्यक्ति से नहीं है, हमारी लड़ाई सिर्फ एनटीए से नहीं है, हमारी लड़ाई अपने देश से नहीं है, बिल्कुल नहीं। हमारी लड़ाई है सिर्फ और सिर्फ इंसाफ के लिए और हमें पूरा भरोसा है कि इस देश में हमें इंसाफ मिलेगा। मैं वीडियो के अंत में आपको कुछ प्रैक्टिकल लाइफ के भी टिप्स दे दूंगा, पर आप सुनिए। अब अगर ये पंद्रह बच्चों को ग्रेस दिया, हमने सबसे पहला मुद्दा ये उठाया था कि आपने ग्रेस नंबर किस बेसिस पे दिए, पांच साल में पहली बार दिए, दिए तो बताए नहीं, ये सारी बातें थी ट्रांसपेरेंसी की। फिर उन्होंने खुद जाके माननीय सुप्रीम कोर्ट में कहा कि हम ग्रेस नंबर को हटा लेते हैं, और जैसे ही उन्होंने ये कहा, इससे बहुत सारे सवाल और उठते हैं कि ऐसी और सी कौन सी चीजें थी जो जब तक सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंचती तो आप नहीं बताते, और इनके डेटा में और कितनी प्रॉब्लम हो सकती है, इसके लिए जांच की डिमांड है। अब अगर ये कहते हैं कि हमने पंद्रह बच्चों को ही ग्रेस दिया और उनको ही हम रीटेस्ट की अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, इन बच्चों को इन्होंने अपॉर्चुनिटी दी है कि वो री नीट दे दें इन बच्चों को, और ये फैसला भी इन बच्चों के पास है, देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो जो ओरिजिनल नंबर उस पर रुक जाए।
अब ये सिर्फ वो बच्चे हैं जो माननीय हाईकोर्ट के पास जा पाए। भाई देश में ऐसा बहुत सा बच्चा है जो गांव देहात में रहता है, या आप जैसे हम जैसे नॉर्मल घर के बच्चों को भी ये नहीं पता है कि एग्जामिनेशन सेंटर के बाद साइकिल उठा के मुझे अब हाईकोर्ट जाना है ये बताने के लिए कि मेरे एग्जामिनेशन सेंटर में ये ये गलती थी। हम ये मानते हैं कि सिस्टम अपने आप में इतना स्ट्रांग है कि वो खुद से देखेगा कि हमारे साथ ऐसा हुआ, या हम ये सोचते हैं कि हम एक मेल कर देंगे एनटीए को, हम ये सोचते हैं कि हम एक ट्वीट कर देंगे, पर इन सब चीज़ों का एनटीए ने जवाब नहीं दिया। अब ये ऑन रिकॉर्ड सबको पता है, सबको दिख रहा है, हजारों वीडियोज हैं। मतलब एनटीए की तरफ से कम से कम एक ईमेल आईडी बननी चाहिए थी कि ये ग्रीवेंसेस की ईमेल आईडी है, इस पे आप रिप्लाई करिए, इस पे आप बताइए। और उन्होंने ना बनाई, हमने जरूर बनाई, हमने बनाई थी नीट जस्टिस की ईमेल आईडी, नीट जस्टिस दो हज़ार चौबीस at the rate Gmail dot com. ये एक प्राइवेट संस्था हम बना रहे हैं, हम कह रहे हैं बच्चों को जस्टिस मिले at the rate Gmail dot com, ये हम बना रहे हैं, ये उनको बनानी चाहिए थी। तो पहला मुद्दा तो हमारा यही रहता है कि एनटीए ने इस तरह की कोई जीमेल आईडी नहीं बनाई, इस तरह का कोई पोर्टल नहीं खोला और आज भी नहीं खोल रहे हैं। तो ये पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों को मान भी लेते हैं कि ये ग्रेस नंबर दे रहे हैं, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि यही सही है, तो भी ये राइट टू इक्वालिटी का प्योर वायलेशन है और ये मुद्दा भी धीमे धीमे उठेगा। मुझे लगता है इस पे अच्छा फैसला आएगा कि सभी बच्चों को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए जिन बच्चों का समय का नुकसान हुआ है। अगर ये मेथड अपनाया गया तो बहुत से बच्चों का समय का नुकसान हुआ है, उनके बारे में बात करनी चाहिए। दूसरा मुद्दा जो हमारा चल रहा है वो इसी पे चल रहा है, पंद्रह सौ तिरसठ नंबर पे, कि इस नंबर की विशेषता क्या है, इस नंबर का क्या कॉन्फिडेंस रखें हम कि 1563 स्टूडेंट्स ही थे जिनको ग्रेस मिला। अब देखिए, ये कहना कहीं ना कहीं एनटीए के इंटीग्रिटी पे हमने सवाल उठाया है, पर ये हमारी गलती नहीं है। एक संस्था जिसने इस प्रॉब्लम को इतनी बुरी तरह से हैंडल किया, कम्युनिकेशन इतना खराब रखा, बच्चे मेल कर रहे हैं, बच्चे ट्वीट कर रहे हैं और वो जवाब नहीं दे रहे हैं, दो दो दिन तक नहीं दिया जवाब। देखिए, कई बार ये होता है कि प्रॉब्लम कितनी बड़ी है, कई बार होता है आपने प्रॉब्लम को कैसे हैंडल किया। I think problem भी बड़ी थी और जो हैंडल किया वो तो बर्बाद तरीका था, बहुत बर्बाद तरीका था, डिजास्ट्रस तरीका था। अब ये नंबर इतना ही है, इसके लिए हमने क्या मांग की है, इसके लिए हमने मांग की है कि आप हमें एक कमेटी बना के दीजिए, एक हाई पावर कमेटी बनाइए, हमारे लिए एक हाई पावर इंडिपेंडेंट कमेटी बनाइए जो, जो एनटीए की कमेटी ना हो। अभी एनटीए ने क्या कहा था, जब वो कोर्ट में आए थे, तो जब हम लोग का एक केस चल रहा था कोर्ट में, तो एनटीए ने ये बोला था कि हमारी कमेटी ने ही ये बोला है कि हम ग्रेस नंबर को रिमूव कर देते हैं। ये इनकी कमेटी ने बनते ही तुरंत ये जजमेंट दे दिया, इसको रिमूव कर देते हैं। चलिए, इस कमेटी ने कम से कम एक स्टेप अच्छा लिया। अब इस पर भी भरोसा नहीं होता कि ये अच्छा है या ये कुछ छुपाने की कोशिश है, इसलिए हम कह रहे हैं कि हमारा भी भरोसा, बच्चों का भरोसा, जनता का भरोसा आए, इसलिए एक हाई पावर्ड इंडिपेंडेंट कमेटी बनाइए जिसको हेड, जिसको हेड करें माननीय सुप्रीम कोर्ट के कोई एक्स जज, जिसका हेड करें माननीय सुप्रीम कोर्ट के कोई एक्स जज हों। और ऐसा ही हमेशा होता भी आया है पास्ट में, जब भी ऐसी प्रॉब्लम आई है हमारे देश में, जब भी ऐसी चीजें आई हैं, तब हमेशा यही किया गया है कि क्या होता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के कोई एक्स जज होते हैं जो ऐसी कमेटी को हेड करते हैं। चाहे मैं अब, अब देखिए, मैंने एग्जाम्पल 2018 का एग्जाम्पल माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस केस में नहीं लगाएंगे, पर वो एग्जाम्पल मैं लेके नहीं आया था, वो एग्जाम्पल एनटीए लेके आया था। और मैं उसी एग्जाम्पल को लूं तो वहां पे भी ऐसी एक कमेटी बनी थी और उस कमेटी को हेड किया था आ, केरला हाई कोर्ट के एक्स जज ने। तो वहां भी यही रवैया अपनाया था और वो पेपर तो सिर्फ साठ हजार बच्चों का था। तब भी जब साठ हजार बच्चों के फ्यूचर का सवाल था तब भी ये किया गया था कि एक इंडिपेंडेंट कमेटी बनाई गई थी जिसका हेड कोई इंटरनल मेंबर नहीं था, उनका हेड एनटीए ने नहीं बनाया था, जो एक कमी, आ, जो भी बॉडी एग्जाम करा रही है उसने नहीं, किसने बन, किसको बनाया गया था, एक्स जज को बनाया था केरला हाई कोर्ट के। तो जब वो चीज वहां हो सकती है साठ हजार बच्चों पे, तो पच्चीस लाख बच्चों के फ्यूचर का सवाल है, ये चीज यहां भी की जा सकती है। तो मेरी बहुत ज्यादा स्ट्रांग डिमांड है और ये हमारी पीआईएल के अंदर अभी भी है। अगली सुनवाई आठ जुलाई की है, ये थोड़ी सी दिक्कत है, पर बहुत सारी पीआईएल लगी हुई है। I think बाकी लोग भी शायद ऐसी कुछ डिमांड करें। ये डिमांड हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से भी है, ये डिमांड हमारी सबसे है कि आप एक हाई पावर इंडिपेंडेंट कमेटी बना दीजिए, जांच कर लीजिए एक बार इस पंद्रह सौ तिरसठ नंबर की, क्योंकि हमें नहीं, सारे बच्चों को ही भरोसा नहीं हो रहा है कि ये नंबर इतना ही है, क्योंकि रैंक इतनी इन्फ्लेट सिर्फ पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों की वजह से रैंक इतनी इन्फ्लेट नहीं हो सकती है। बहुत अच्छा किया आपने इसको रिमूव कर दिया, बहुत अच्छा किया। एक मानता हूं एक डिसीजन अच्छा आया, एक जजमेंट आपने अच्छा लिया, और भी जजमेंट आपको लेने पड़ेंगे और जल्दी लेने पड़ेंगे। समय बहुत कम है, समय बहुत ज्यादा कम है, काउंसलिंग आने वाली है, लाखों बच्चों का फ्यूचर सवाल पे लगा है, बच्चे भी थक गए हैं, परेशान हो गए हैं इस चीज से, उनको भी क्लैरिटी चाहिए। भाई हमारे देश का यूथ है, यही तो हमारे देश का फ्यूचर बनाएगा। अब उसे क्लैरिटी चाहिए कि आप बता दीजिए कि हाँ ये ऐसा था, ये ऐसा ही रहेगा, यही कह दीजिए। मतलब अब ये चाहिए बच्चों को क्लैरिटी चाहिए कि आप कमेटी बना के प्रूव करिए कि क्या है। और प्लीज कमेटी को जो इंडिपेंडेंट रखिए, हम, हम एनटीए की कमेटी पे नहीं विश्वास कर सकते, हमें एक इंडिपेंडेंट कमेटी चाहिए जो पंद्रह सौ तिरसठ नंबर की भी जांच करे। और दूसरी चीज, एक और चीज की जांच होनी चाहिए एनटीए के सारे डेटाबेस की, एनटीए के सारे डेटाबेस की। मैं शुरुआत से जब से आ रहा हूं इस मुद्दे पे, जब से बात कर रहा हूं, मैंने एक बार भी एनटीए को कोई डीमीनिंग वर्ड नहीं बोला। मैंने हमेशा ये बोला कि नोइंगली और अननोइंगली चीजें गलत हुई है, मैंने हमेशा ये उठाया। मैंने कहा इंटेंशनली और अनइंटेंशनली, अनइंटेंशनली चीजें गलत हुई है। पर एक चीज आज मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जो गलती हुई है वो चाहे इंटेंशनली हो चाहे अनइंटेंशनली, गलती बोल रहा हूं मैं अभी भी, चाहे जान के हुई हो चाहे जानबूझ के हुई हो, पर उसको छुपाया सिर्फ जान के गया है, ये क्लियरली दिखा है और ये पूरे देश ने देखा। गलती को जानबूझ के छुपाया गया है, ये, ये पूरे देश ने देख लिया है। और जब पूरे देश ने ये देख लिया है तो हमें चाहिए कि एनटीए के ऊपर एक कमेटी बैठनी चाहिए। अब उनकी ट्रांसपेरेंसी पे, उनकी इंटीग्रिटी पे सवाल उठ गया है और हम चाहते हैं उसको वापस प्रूव करें, क्योंकि उनको बहुत एग्जाम कराने हैं, देश का भविष्य यहां खतरे में है। हम नहीं कह रहे हैं कि एनटीए को डिसॉल्व कर दीजिए, वो सोल्यूशन प्रैक्टिकल नहीं है। मैं एक टीचर हूं, मुझे पता है वो प्रैक्टिकल नहीं है। मैं यहां पे क्रांतिकारी बनने बिल्कुल नहीं हूं, मैं सोल्यूशन के लिए आया हूं।
I am here only for solution. मैं इसलिए नहीं आया हूं कि हम तोड़ देंगे फोड़ देंगे। हर वीडियो में मैंने हाथ जोड़ के बच्चों से रिक्वेस्ट की, बेटा प्लीज आप जाके कोई हार्मफुल प्रोटेस्ट मत करिए, प्रोटेस्ट ही ना करिए, हो करना भी हो तो पीसफुल प्रोटेस्ट करिए। मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में है, देश की सर्वोच्च अदालत है, वहां से हमेशा इंसाफ मिला है। पर अब इस कमेटी की बहुत ज्यादा हमें रिक्वायरमेंट है। ये एक कमेटी बने जो बताए कि 1563 का नंबर सच है कि फेक है। ये कमेटी बने जो बताए कि एनटीए के डेटाबेस में और कितनी सारी एरर्स हैं, और अगर नहीं है तो ये कमेटी आके बोल दे, हम विश्वास कर लेंगे, पर इंडिपेंडेंट तो हो, जस्टिस तो हो। ये तो जस्टिस डिनाई हो रही है यहाँ पे। तो मेरी ये बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट है, आगे भी रिक्वेस्ट रहेगी। हमारी पीआईएल के अंदर भी इस कमेटी के फॉर्मेशन पे, इनके फंक्शन पे सजेशंस दिए हैं। ऑल्दो मैं कोई नहीं होता हूं ये सजेशन देने वाला, माननीय सुप्रीम कोर्ट के पास मुद्दा है। मैं बार बार बोल रहा हूं, मैं कोई ऐसी लाइन नहीं बोलना चाहता जिससे जो मैटर सबजुडिस है कोर्ट के अंदर है उसके ऊपर मेरा कमेंट डेरोगेटरी हो जाए कि मैं ऐसा कुछ बोलना चाहता हूं। मैं बिल्कुल नहीं चाहता हमारा केस बिल्कुल वीक ना पड़े। तो इसलिए मैं कह रहा हूं अब ये लड़ाई सोशल मीडिया से ज्यादा लीगल हो चुकी है। आज भी मैं दिन भर लॉयर्स के साथ ही बैठा हुआ था, अभी मैं ऑफिस पहुंचा हूं, ये वीडियो कर रहा हूं, बच्चों को बता रहा हूं कि क्या-क्या चल रहा है, क्या क्या नहीं चल रहा है। आप बिल्कुल मत सोचिए कि ये लड़ाई खत्म हो गई है, कि सिर्फ 1563 बच्चों का ग्रेस हट गया तो लड़ाई खत्म नहीं। बहुत डीप है चीजें, ये संघर्ष लंबा चलेगा, इसमें बहुत सी कहानियां हैं, पर ये लंबा नहीं चलना चाहिए क्योंकि देश के बच्चे यहाँ परेशान हैं। 24 लाख बच्चों का फ्यूचर है। चलो मैं मानता हूँ 24 लाख की बात नहीं है, 13 लाख ने क्वालिफाई किया, मैं मानता हूँ 13 लाख के भी इतने स्कोर नहीं, 4-5 लाख, क्या 5 लाख बच्चे भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है भाई। इस देश की न्यायपालिका ये कहती है किसी एक बच्चे, किसी एक इंसान के साथ भी अगर नाइंसाफी हुई है तो पूरे के पूरे देश के साथ नाइंसाफी हुई। और यहां तो साफ-साफ दिख रहा है नाइंसाफी होते हुए। पर देखिए आप, माननीय सुप्रीम कोर्ट में पहली हियरिंग हुई है, 15-20 मिनट की हियरिंग थी और उसके अंदर ही एनटीए ने माना कि ये ग्रेस का कॉन्सेप्ट गलत, इसको हम तुरंत हटा लेते हैं। ये काम इन्हें खुद से नहीं कर देना चाहिए था। क्यों एक शिक्षक को पीआईएल करनी पड़ती है, क्यों उसे सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ता है, क्यों नहीं एनटीए स्टेप खुद से लेता है? अब हमारी इसीलिए ये डिमांड है कि आप एक इंडिपेंडेंट कमेटी बनाएं, इस इंडिपेंडेंट कमेटी के द्वारा एनटीए के डेटाबेस की चेक करें और 1563 का नंबर वेरीफाई करें। ये हमारी दूसरी डिमांड है कि एनटीए का पूरा डेटाबेस एक बार चेक हो, इसको एक ऑडिट भी बोला जाता है कि टेक ऑडिट हो, और हो ही नहीं सकता कि इसमें और मिस्टेक्स ना निकले, क्योंकि इन्होंने आते ही पहले दिन ये चीज कबूल ली तो डेफिनेटली कुछ और ना कुछ मिस्टेक्स मिलेंगी। मैं बार बार बोल रहा हूं, नोइंगली या अनोइंगली गलतियां तो हुई हैं यहाँ पे, ये बात अब साफ दिख चुकी है। देखिए उम्मीद है, हम चाहते हैं चीजें सही हो। नहीं बेटा, अलख पांडे वर्सेस एजुकेशन बिल्कुल नहीं बेटा, Alakh Pandey stands for education. आप वर्सेस मत करो, किससे लड़ रहे हो आप? अपने देश से लड़ोगे क्या आप? हम न्याय मांग रहे हैं। मुझे भी अजीब लगता है कि किसकी जीत किसकी हार, सबकी तो हार हो रही है।
हर रोज सबकी हार हुई है। इतने सारे बच्चे जो डॉक्टर बनना चाहते हैं जीवन में, उनका फ्यूचर अंधेरे में लटका हुआ है। किसी की जीत थोड़ी है ये। मैं बार बार बोल रहा हूं, आप ऐसे मत दिखाओ कि जीत हो रही है, हार हो रही है। सबकी हार है, इसमें सबकी हार है। जल्द से जल्द इसका सोल्यूशन निकालना होगा, प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। दो बात हमारी ये थी। तीसरी मुद्दा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चल रहा है, पेपर लीक का मुद्दा, कि भाई पेपर लीक है कि नहीं, पटना में है कि नहीं, गुजरात में है कि नहीं। बहुत सब्सटैंशियल ऐसी चीजें सामने आई हैं जिससे दिख रहा है पेपर लीक है। फिर भी अब ये मुद्दा भी कहाँ पे है, माननीय सुप्रीम कोर्ट में। इसमें भी आप बहुत ज्यादा आप कमेंट नहीं कर सकते। तो ये मुद्दा भी माननीय सुप्रीम कोर्ट में है। इसकी नेक्स्ट सुनवाई 8 जुलाई को है। अब 8 जुलाई से आपके मन में भी यही विचार आता है, मेरे मन में यही विचार कि तब तक तो काउंसलिंग हो जाएगी, तब तक तो एडमिशन हो जाएगा, फिर क्या होगा। तो जब हमारी पीआईएल चल रही थी तो माननीय जजेस ने वहीं पे ये बोला कि ये आ, हमारे जो एडवोकेट साहब है, रिस्पेक्टेड जेएसआई दीपक जी, इन्होंने बोला कि सर 8 जुलाई तक तो सर काउंसलिंग हो जाएगी, फिर कैसे? तो उन्होंने बोला कि सुप्रीम कोर्ट के पास असीम शक्तियां हैं, बहुत सारे आर्टिकल सुप्रीम कोर्ट को ऐसी सुप्रीम पावर देते हैं कि वो किसी भी मैटर को कभी भी उठा के जज कर सकते हैं, चीजों को रिवर्ट कर सकते हैं। इसीलिए शायद सुप्रीम कोर्ट को हमेशा बोला जाता है सर्वोच्च अदालत है। तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने ऑन रिकॉर्ड ये बोला, रिस्पेक्टेड जजेस ने ऑन रिकॉर्ड बोला कि बच्चे परेशान ना हो इस चीज से, हम 8 जुलाई को सुनेंगे, अगर हमें लगता है पेपर लीक है तो हम हमारे पास पूरी पावर है चीजों को रिवर्ट करने की। ये एक होप हमें देता है। मुझे पता है प्रैक्टिकली ये थोड़ा सुनने में इंपॉसिबल लगता है, मेरे जैसे एक आम इंसान को भी प्रैक्टिकली बड़ा ही चैलेंजिंग लगता है कि एक बार काउंसलिंग हो जाएगी, एडमिशन हो जाएगा, वो बच्चा कॉलेज में बैठा होगा, हॉस्टल की फीस दे चुका होगा, कॉलेज की फीस दे चुका होगा, मतलब प्रैक्टिकली ये सुनने में बहुत अजीब लगता है। थियोरेटिकली माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि we have all the powers, हमारे पास ऑल पावर्स हैं चीजों को सही करने की, कभी भी किसी भी टाइम पे। प्रैक्टिकली मुझे लगता है कि थोड़ा चैलेंजिंग हो जाएगा ये चीज, क्योंकि बच्चा कॉलेज में बैठा होगा, फीस दे चुका होगा, है ना, बैंक से लोन लिया होगा किसी ने, कॉलेज की यूनिफॉर्म खरीद लेगा, किताब, मतलब आप सोचो ना प्रैक्टिकली ये कैसे हो सकता है, थोड़ा डिफिकल्ट है। फिर भी we have to trust in the highest court of the country, apex court of the country. तो उन्होंने कहा है कि 8 जुलाई को हम सुनेंगे और फिर ये फैसला लगेंगे। हमने बहुत ही रिक्वेस्ट की कि इसको और पहले सुन लिया जाए, ये मुद्दा ऐसा इंपॉर्टेंट है, बट ठीक है, मतलब यहां आप क्या कर सकते हैं। समटाइम्स, समटाइम्स बच्चों life is practical, sometime it's practical. पर क्या प्रैक्टिकल है तो क्या हम आवाज उठाना बंद कर देंगे? नहीं, हम आवाज उठाएंगे। क्या हम अपनी बातें नहीं रखेंगे? नहीं, हम अपनी बातें रखेंगे। क्या मामला अभी भी सुप्रीम कोर्ट में नहीं? नहीं, मामला सुप्रीम कोर्ट में। तीन मुद्दे हैं बड़े-बड़े जो मुझे लगता है सबसे ज्यादा नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं। ग्रेस नंबर का मुद्दा पार्शली सॉल्व हुआ है कि उन्होंने कहा है कॉन्सेप्ट गलत था, इसको हम हटा देते हैं, और आके खुद बोल दिया। पर उसमें अब यही सवाल उठता है कि बाकी बच्चों को क्यों नहीं अपॉर्चुनिटी मिली जिनका समय का नुकसान हुआ, जो हाईकोर्ट नहीं पहुंच पाए। कहां ब्रोशर में लिखा है कि जिन बच्चों का समय का नुकसान हुआ वो साइकिल पकड़ के हाईकोर्ट चले जाएं? कहां लिखा है? और ये तो गलत है ना पूरी तरह से, फेयर अपॉर्चुनिटी नहीं है।
तो ये एक मुझे लगता है एक बड़ा गैप है अभी भी। अगर आप दे भी रहे हैं तो सब बच्चों के लिए पोर्टल ओपन करिए, जैसे 2018 में हुआ था। एक ईमेल आईडी बननी चाहिए आपकी, उसकी पब्लिसिटी होनी चाहिए, बच्चों को मौका मिलना चाहिए उसको भरने का। ये सारी चीजें नहीं हो रही है, ये होना चाहिए। ये ईमेल आईडी हम क्यों बना रहे हैं? हम बना के भी क्या कर लेंगे, हमारे पास इतनी शक्तियां ही नहीं है शायद कि हम बना के भी कुछ कर पाए। हम क्यों लड़ रहे हैं? अरे यार, तो हर लड़ाई ना बेटा जीवन में जीतने के लिए नहीं की जाती। हर लड़ाई जीवन में जीतने के लिए नहीं होती। कुछ लड़ाई इसलिए होती है ताकि दुनिया याद रखे कि लाखों ताकतें सामने थी, फिर भी एक इंसान था जो इंसाफ के लिए लड़ता रहा, लड़ता रहा, लड़ता रहा और लड़ता रहेगा। हर लड़ाई जीतने के लिए नहीं होती है। There are some battles fought to prove the world that there was someone who was standing against all powers. ये है देखिए अभी तक का मुद्दा सारा, यही हमारी डिमांड है। ज्यादा बड़ी डिमांड भी नहीं है, छोटी डिमांड है बहुत, ऐसा नहीं कि पूरी नहीं हो सकती, बहुत छोटी डिमांड है। हाई पावर इंडिपेंडेंट कमेटी बना दिया आपने, एक्स सुप्रीम कोर्ट के जज को लगा दिया आपने, वो फाइंडिंग लेके अपनी 7 दिन के अंदर सबमिट कर दें। अब हाँ, बहुत समय बहुत चैलेंजिंग है, 7 डेज के अंदर सबमिट कर दें। देखिए मैं प्रैक्टिकली मैंने कहीं नहीं बोला कि ऐसा है कि आ, आप तुरंत रीनीट करा दो, प्रैक्टिकल सोल्यूशन की बात हो रही है, ऐसा थोड़ी कि मजाक से चुटकी दबाई रीनीट, प्रैक्टिकल सोल्यूशन है। पर अगर ये कमेटी ऐसा बोलती है तो कराना पड़ेगा। Let's have a third party committee ना। एनटीए कैसे अब डिसीजन ले रहा है, वो एजेंसी कैसे अभी भी आगे फैसले लेते जा रही है जिस फैसले, जिस एजेंसी ने ऑलरेडी गलतियां की हैं, प्रूव हो रहा है, एक्सेप्ट करने को रेडी नहीं थे, जिन्होंने 7-8 दिन इंटरनेट पे, मेल पे किसी बच्चे की आवाज नहीं सुनी। ऐसी अनइमोशनल एजेंसी के फैसलों पे हम कैसे डिपेंड रह सकते हैं आगे? हमें चाहिए एक इंडिपेंडेंट कमेटी जो आके बताए कि ये नंबर 1563 है या 15,000 है या 1563 ही है, बता दे कि और कोई बच्चा नहीं निकलेगा किसी और स्टेट से, और अगर निकल आया तो कितनी बड़ी दुविधा हो जाएगी फिर। ये, ये बड़ा नेशनल इंपॉर्टेंस का मैटर है, उनके डेटाबेस में और क्या इश्यू है ये निकालना पड़ेगा हमें। और तीसरा मुद्दा पेपर लीक का है। पेपर लीक के ऊपर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने खुद जजमेंट दे दिया, बोला 8 जुलाई को इसको हम सुनेंगे, और अगर 8 जुलाई को सुनने के बाद भी हमें कुछ फील होता है, भले ही तब तक काउंसलिंग एडमिशन हो जाए, तो हमारे पास सारी पावर है। भारत के बहुत से आर्टिकल्स ने, कॉन्स्टिट्यूशन के, कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत से आर्टिकल ने हमें ये ताकत दे रखी है, सुप्रीम पावर, कि हम चीजों को पलट सकें। पर उसमें मेरा प्रैक्टिकल फीलिंग ये है कि एक बच्चा कॉलेज में एडमिशन ले चुका, कपड़े खरीद चुका, बैंक से लोन ले चुका, अपने घर से मूव कर चुका, हॉस्टल ले चुका, कोई पीजी में रह चुका, प्रैक्टिकली बहुत डिफिकल्ट है इस चीज को एग्जीक्यूट कर पाना। ये तीन मुद्दे चल रहे हैं।